नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। ईरानी महिलाओं ने सार्वजनिक रूप से हिजाब को हटाकर विरोध किया, जो कि महिलाओं द्वारा पहने जाने के लिए इस्लामी कानून द्वारा आवश्यक है। ईरान में नेशनल डे ऑफ हिजाब के रूप में मनाए जाने वाले 12 जुलाई को युवतियों ने विरोध में सड़कों पर उतरे। हिजाब विरोधी अभियान में भाग लेने वाली ईरानी महिलाओं ने सोशल मीडिया पर सार्वजनिक रूप से अपने हिजाब को हटाने के वीडियो पोस्ट किए हैं। वैसे ईरान में national day of hijab and chastity celebrate करता है दोस्तों 12 जुलाई को। ईरानियन गवर्नमेंट सारे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस एंड एजेंसीज को ये इंस्ट्रक्ट भी किया था एक हफ्ते के लिए इसे प्रमोट करने के लिए। हिजाब एंड चास्टिटी डे का मतलब ये होता है इस दिन सारे महिलाओं को हिजाब रेगुलेशंस को सपोर्ट करना है। वैसे ईरानी मेन भी महिलाओं के इस protest की तरफ अपनी सोलिडारिटी दिखाया है। जैसा कि देश के इस्लामी शासक इमोरल बिहेवियर पर दबाव डालते हैं, ईरानी राइट्स ग्रुप्स ने महिलाओं से खुले तौर पर अपना पर्दा हटाने और Islamic Dress Code का उल्लंघन करने को कहा है। वैसे इस protest के बाद ईरानियन पुलिस काफी सारे महिलाओं को अरेस्ट किया है जिन्होंने हिजाब नहीं पहनी थी। और ऐसे एलिगेशन आ रहे हैं दोस्तों, ईरानियन अथॉरिटीज ऑलरेडी सारे पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन पर्सनल को, स्टाफ इन गवर्नमेंट ऑफिसर्स को ये बोला है बैड हिजाब लेडीज को मॉनिटर करने के लिए, मतलब जो हिजाब नहीं पहन रही है उसके बारे में रिपोर्ट करने के लिए, ताकि वो अरेस्ट करे। ईरान का सदर्न सिटी शिराज में काफी सारे टीनेज गर्ल्स को भी ऑलरेडी अरेस्ट कर चुके हैं। वैसे ईरान में स्ट्रिक्ट हिजाब रूल चल रहा है इस्लामिक रेवोल्यूशन ऑफ 1979 से। क्या है ये इस्लामिक रेवोल्यूशन? 1978-79 के दौरान ईरान में एक पॉपुलर अपराइजिंग हुआ था जिसे ईरान के मोनार्की को टोपल करके इस्लामिक रिपब्लिक एस्टेब्लिश किया था। यह है इस्लामिक रेवोल्यूशन ऑफ 1979। हर साल जुलाई 12 को ईरान में national day of hijab and chastity observe करता है। वैसे जुलाई 12 को सेलेक्ट करने का एक कारण है दोस्तों। 1935 जुलाई 12 को ईरान में वाइट protest हुआ था against the ruler of Iran Reza Shah, जिन्होंने इस्लामिक veils को पहनने से विमेन को बैन किया था। और अभी का जो गवर्नमेंट है उनका तो स्ट्रिक्टर स्टैंड है हिजाब रूल्स की तरफ। वैसे इस साल जैसे protest चल रहा था ईरानियन रूल्स के अगेंस्ट, तो गवर्नमेंट ने एक चास्टिटी सेरेमनी तक कंडक्ट किया ईरान का कैपिटल तेहरान में। वैसे इस सेरेमनी में 13 महिलाओं को दिखाते हुए एक वीडियो भी प्रमोट किया। महिलाओं को हरे रंग के हिजाब और लंबे सफेद वस्त्र पहने कुरान की आयतों के वर्णन पर नाचते हुए देखा जा सकता है। वैसे दोस्तों इस साल ईरानियन वीमेन ने जो protest किया है वो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो चुका है। The hashtag hash hijab without hijab Iran का सेकंड मोस्ट ट्वीटेड हैशटैग है अभी तक।
अब दोस्तों कौन कौन से कंट्रीज में हिजाब बैंड है वो भी हम डिस्कस करेंगे। वैसे कर्नाटका में रिसेंटली एक इश्यू हुआ था, आप सबको पता है, गवर्नमेंट स्कूल्स में मुस्लिम स्टूडेंट्स को हिजाब पहनने से रोका था, फिर कोर्ट इंटरवीन किया था। तो कोर्ट ने यह प्रोनाउंस किया था कि हिजाब पहनना कोई एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है। यूरोपियन कंट्री ऑस्ट्रिया ने 2019 में बैन इंपोज किया on head scarves for children up to the age of 10 years. तो 10 साल के जो बच्चे हैं उन्हें ऑस्ट्रिया में हेड स्कार्फ्स पहना नहीं सकते। फिर again European country Bosnia and Herzegovina, ये तो एक सेक्युलर कंट्री है, फिर भी हिजाब और अदर रिलीजियस सिंबल्स पहनना बैंड है कोर्ट्स में और अदर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में। प्रेजेंटली जितने मुस्लिम वीमेन जुडिशियल इंस्टीट्यूशंस में एम्प्लॉयड है वो हिजाब पहन नहीं सकते जब वो काम पे आएंगे। अब दोस्तों कनाडा में, कनाडा में एक प्रोविंस है दोस्तों क्यूबेक। क्यूबेक में जितने पब्लिक सर्वेंट्स हैं वो किसी भी तरह का रिलीजियस सिंबल्स यूज नहीं कर सकते। फिर फ्रांस, फ्रांस ने 2004 में एक लॉ पास किया था banning all religious clothing and symbols in schools. Schools में किसी भी तरह का रिलीजियस क्लोथिंग या सिंबल पहन नहीं सकते। And the law however doesn't apply to universities. Universities में प्रॉब्लम नहीं है, पर स्कूल्स में किसी भी तरह का रिलीजियस अटायर पहन नहीं सकते। अगला है कजाकिस्तान। कजाकिस्तान एक सेंट्रल एशियन कंट्री है। 73% ऑफ पॉपुलेशन कजाकिस्तान में मुस्लिम्स है, पर एक मॉडर्न मुस्लिम कंट्री आप बोल सकते हो। 2017 में कजाकिस्तान गवर्नमेंट स्कूल्स में हेड स्कार्फ्स पहनना बैन किया। 2018 में गवर्नमेंट बैन इंपोज किया on people wearing headscarves, niqabs and other similar forms of clothes in public. तो पब्लिक में headscarves, niqab and other similar forms of clothes पहन नहीं सकते। फिर है दोस्तों कोसोवो, अगेन एक यूरोपियन कंट्री है, उधर पब्लिक स्कूल्स में, यूनिवर्सिटीज में एंड गवर्नमेंट बिल्डिंग्स में हिजाब पहनना मना है 2009 से। पर देखिए दोस्तों 2014 में कोसोवो का पहला वीमेन पार्लियामेंटेरियन हेडस्कार्फ पहन के पार्लियामेंट में आई थी, वो एक न्यूज भी बन गया था। अगला है किर्गिस्तान, अगेन एक सेंट्रल एशियन कंट्री है, 90% ऑफ पॉपुलेशन मुस्लिम्स है। उधर कोई ब्लैंकेट बैन तो नहीं है, फिर भी कुछ रिपोर्ट्स आए थे किर्गिस्तान में कुछ स्कूलों में मुस्लिम स्टूडेंट्स को हेडस्कार्फ्स पहनने से मना किया था। अगर रशिया की बात करें, रशिया में 2 रीजन्स में स्कूल्स एंड यूनिवर्सिटीज में हिजाब बैंड है दोस्तों, Republic of Mordovia and Stavropol territory में। फिर आता है उज्बेकिस्तान, अगेन एक सेंट्रल एशियन कंट्री है। उज्बेकिस्तान में गवर्नमेंट 2012 में religious clothing such as hijabs and face veils market में बेचने से मना किया था। फाइनली अगर इंडिया की बात करें, आप सबको पता है इंडिया एक सेक्युलर कंट्री है, इधर किसी भी तरह का रिलीजियस क्लोथिंग पहनने से कोई मना नहीं है। फिर भी कुछ स्कूलों में स्कूल अथॉरिटीज मुस्लिम गर्ल्स को मना करते हैं हिजाब पहनने से।
अब दोस्तों एक चीज आपको ध्यान रखना है, जितने कंट्रीज के बारे में मैंने आपको बोला उसमें कुछ कंट्रीज में केवल हिजाब के ऊपर बैन है, जो हेड स्कार्फ है, बुरखा और निकाब के ऊपर बैन नहीं है, ठीक है। अब ये देखिए टोटल 16 कंट्रीज कंप्लीटली बुरखा को बैन किया हुआ है दोस्तों। बुरखा मतलब क्या है, ये देखिए दोस्तों टाइप्स ऑफ Islamic veils, इसमें ये जो दिख रहा है ना दोस्तों ये है बुरखा, बाकी सारे आप इधर देख सकते हो। ये शैला है, ये हिजाब है, हिजाब अमीरा है, खिमार है, चादर है, निकाब है। कौन कौन से 16 कंट्रीज बुरखा को बैन किया है दोस्तों? Tunisia, Austria, Denmark, France, Belgium, Tajikistan, Bulgaria, Cameroon, Chad, the Republic of the Congo, Gabon, Netherlands, China, Morocco, Sri Lanka and Switzerland. And कौन कौन से कंट्रीज में ऑफिशियल रूल्स है about women's religious head coverings, numbers दिया हुआ है दोस्तों। यूरोप में टोटल 21 कंट्रीज में है, एशिया पैसिफिक में 16 कंट्रीज में है, वेस्ट एशिया नॉर्थ अफ्रीका में 9 कंट्रीज में है, एंड सब सहारन अफ्रीका में, सब सहारन मतलब जो सहारा डेजर्ट के नीचे वाला रीजन में जो कंट्रीज है उधर 9 है, एंड अमेरिकाज में 6 कंट्रीज में है। तो दोस्तों दैट्स एंड ऑफ इट। तो ईरानियन वीमेन ने जो protest किया है वो एक प्रोग्रेसिव मूवमेंट लग रहा है दोस्तों। आपका क्या राय है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। आप उसे सपोर्ट कर रहा है या फिर नहीं सपोर्ट कर रहा है। अगर नहीं सपोर्ट कर रहा है तो आपका जस्टिफिकेशन क्या है ये भी बता दीजिएगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice.